हेलो एवरीवन, sikha's yummy food में आप सभी का स्वागत है। आज मैं यहाँ plum cake केक बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। आपके पास जो अवेलेबल है आप उसे ले लें। इस तरह से छोटे
लेंगे। अब इसको मैं ऑरेंज इसमें डिप करूँगी। मैंने इस ऐसा दो ऑरेंज का जूस निकाल लिया है। अब इसको आधा इसमें डाल दूँगी। इसमें भिगो के रख दूँगी बीस मिनट के लिए और थोड़ा सा अलग करके रख देंगे जो केक के ऊपर देंगे। अब इसको ऐसे सारे डिप करके अच्छे से रख दूँगी। अब चीनी का कैरमलाइज कर लूँगी। कढ़ाई में मैंने एक बड़े चम्मच चीनी ले लिए हैं। इसको कैरमलाइज होने तक इसको गैस में चलाते रहना है। जब कैरमलाइज हो जाए थोड़ा इसमें पानी ऐड कर देना है। अब मैं केक का लिए मैदा, दो बाउल मैदा ले ली हूँ, एक बाउल चीनी, पिसी हुई चीनी, इसको छान लेंगे अच्छे तरीके से। और इसमें छोटा tea one fourth bowl milk powder ले लूँगी और हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा और वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। इसको भी छान लेंगे अच्छे तरीके से। अच्छे से छानते हुए फिर इसका ड्राई अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें मैंने जो ड्राई फ्रूट्स कट करके भिगो के रखे थे उसको सारे डाल देंगे। मेरे पास येलो और रेड टूटी फूटी था जो उसको भी मैंने डाल लिया है। अब इसको अच्छे तरीके से मिला लेंगे। अब इस पर रिफाइन ऑयल ऐड करेंगे और वनीला एसेंस। मैंने एक टेबल स्पून करीब वनीला एसेंस ऐड किया है। जो शुगर कैरामलाइज करके रखा था उसको भी डाल लेंगे और one fourth cup bowl oil add कर देंगे, रिफाइन ऑयल अच्छे से मिला लेंगे। अब ये इसमें थोड़ा मिल्क, लिक्विड मिल्क डाल देंगे। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे और लास्ट में एक वन टीस्पून विनेगर ऐड कर देंगे। इसको cake cut and fold method में अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से मिला लेंगे। अब इसके बाद एक के, केक टिन को मैंने मैदा से ग्रीस करके रखा है, उस पर डाल लेंगे। इस तरीके से सारा बैटर डाल देंगे। इसको दो तीन बार डैप डैप कर देंगे और इसके ऊपर जो मैंने टूटी फूटी अलग से रखे थे उसको मैदा में थोड़ा हल्का मैदा में कोटिंग करके इसके ऊपर इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। ये देखिए, अब मैं इसमें एक छोटा सा गंज ले ली हूँ, उसमें स्टैंड लगा के इसको थोड़ा पहले से गर्म कर चुके हैं, इसको ढक के इसको स्लो फ्लेम में 50 मिनट्स तक पका लेंगे और इसका आपका केक तैयार हो गया है। बहुत सॉफ्ट बने हैं। तो अगर आपको मेरी डिश पसंद नहीं है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। टाटा।